Hello friend, welcome back to my YouTube channel. आज हम आपके लिए लेकर आए हैं ब्यूटीफुल लटकन। तो ये हम, ये कढ़ाई वाला कपड़ा है और इससे लटकन बनाएँगे। एक प्लेन कपड़ा लिया है हमने डोरी के लिए और ये कढ़ाई वाले कुर्ती का कपड़ा है। तो इससे हमें लटकन बनाने हैं। आप गाउन, फ्रॉक या फिर लाचा वगैरह में किसी में भी आप इस लटकन को लटका सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने तीन तीन इंच चौड़ाई और लंबाई इस पीस के लिए चौकोर पीस कट किए हैं हमने। और यहाँ पर हमने दो इंच चौड़ी एक पट्टी ली है। तो ये सीधी पट्टी ली है, इसमें से हमें पाइपिंग बनानी है। ठीक है, यहाँ पर डेढ़ से दो इंच चौड़ी आप पट्टी लें और इसे पाइपिंग बना लेंगे। तो सबसे पहले इस तरीके से इसमें सिलाई लगा देंगे। एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए इसे सिलना है। तो इसी तरीके से इसमें पूरे में हमें सिलाई लगा लेनी है। तो यहाँ पर हमने पूरे में सिलाई लगा ली है। अब इसे सुई धागे की मदद से सीधा करेंगे। तो यहाँ पर हमने मशीन वाली सुई ली है और इसमें फोर लेयर में धागा डाला हुआ है और इसमें हाफ़ इंच की दूरी पे इसे निकालेंगे। यहाँ पर एक नोट्स लगा लेंगे और इसके बाद इसे इसमें हमें बैक साइड से ही डालना है और इस तरीके से करके इसे सीधा करना है। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से खींचते जाएँगे और ये सीधी हो जाएगी पलट के। इसको सीधा करना बहुत ही आसान है। तो इसको हमने सीधा कर लिया है। अब यहाँ पर देखिए इस कपड़े को लेंगे, इस तरीके से एक बार फोल्ड करेंगे, ठीक है। तो यहाँ से देखिए हमें ये कट करनी है। तो जो हमने दो इंच चौड़ी पट्टी ली है उसमें से इसमें हमें फ्रिल लगानी है और जो डेढ़ इंच चौड़ी ली थी उससे हमने पाइपिंग बना ली है। तो इसी तरीके से इसमें हमें ये फ्लावर्स के लिए कट कर लेना है कपड़े को। आप मार्क करके कट कर लें या फिर ऐसे ही कट कर लें, हमने दोनों तरीके से बता दिया है कि कैसे कट करते हैं। तो ये जो दो इंच चौड़ी पट्टी ली है इसको हमें इसके ऊपर रखना है। तो ये कपड़े की सीधी साइड रख रहे हैं और इसमें हमें प्लेटें लगानी है। बिल्कुल बराबर करते हुए इसमें प्लेटें लगाएँगे। और इसी तरीके से आप पाँच से छः जो भी इसमें फ्लावर्स लगाएँ उसके लिए कंप्लीट कर लें। तो यहाँ पर हम इसी तरीके से लगा लेंगे। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक से सब्सक्राइब ज़रूर करें और सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाएँ ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। और जिन्होंने पहले से ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर रखा उनके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो यहाँ पर देखिए इसको एक्स्ट्रा पट्टी को कट कर देंगे और इसे इस तरीके से सीधा करके दबाने वाली सिलाई लगा लेंगे ताकि ये अच्छे से नीचे की तरफ़ सेट हो जाए।
तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से अब इसे डोरी में सेट करना है। तो यहाँ पर हमें छोटी बड़ी इस तरीके से, सबसे छोटी फिर उससे बड़ी फिर उससे बड़ी, इस तरीके से ये डोरियाँ कट करनी है और इस तरीके से लगाएँगे। ये जो नोक है इसकी तरफ़ रखेंगे और लंबी डोरी हमारी झालर की तरफ़ रहेगी। तो यहाँ से इसे पक्का कर लेंगे अच्छे से। तो देखिए यहाँ पर इसे सीधा करेंगे। इसी तरीके से हमने काफ़ी सारी एक पाँच सात बना के तैयार कर ली हैं। तो ये हमने पाँच बनाई है, एक सबसे बड़ी है और दो उससे छोटी और दो सबसे छोटी। तो इस तरीके से लगाएँगे देखिए इनको। यहाँ पर एक जगह रखेंगे और इन्हें जॉइंट कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने इनको जॉइंट कर लिया है और एक ऐसी तरीके का हमने फ्लावर जो बनाया है उसको इसके ऊपर सिलना है। तो ये जो एक्स्ट्रा है इसे कट कर लेंगे। और यहाँ पर ये ये बड़ा लिया है हमने इन सबसे, ये चार इंच का था, बाकी सारे पीस हमने तीन इंच के लिए हैं। तो इसको इस तरीके से रख के यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर अच्छे से पक्का करके इसे सिलाई लगा के कंप्लीट करेंगे। आप कमेंट में बताइए कि आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा है। तो इसे भी पलट के सीधा करना है, इसको हमने सिल लिया है और अब इसे पलट के सीधा कर देंगे। तो ये देखिए किस तरीके से बनाया है हमने आपको बता दिया है। ये हमारा पूरा लटकन बनके कंप्लीट हो चुका है। आप इसे किसी भी गाउन वगैरह में सेट कर सकते हो। आखिर तक वीडियो देखने के लिए थैंक यू.